So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? सो फ्रेंड, अगर आप अपने कार के लिए, अपने बाइक के लिए इंश्योरेंस Policy परचेस करने का प्लान कर रहे हो तो आज आप बिल्कुल करेक्ट वीडियो पर आए हो। फ्रेंड, आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप Online घर बैठे सिर्फ और सिर्फ पाँच से दस मिनट के अंदर अपने कार या बाइक के लिए इंश्योरेंस Policy किस तरह से परचेस कर सकते हो। साथ साथ आपके मनपसंद जो भी car insurance Policy है घर बैठे ही आप परचेस कर सकते हो। क्या प्रोसेस होने वाला है, किस तरह से परचेस करना है, ये सारी चीज़ें बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो बिल्कुल एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको एक एक इन्फॉर्मेशन डीप में और डिटेल में मिल सके। सो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, अगर आपको अपने कार या बाइक के लिए इंश्योरेंस Policy परचेस करना है तो यहाँ जो मैं आपको वेबसाइट या एप्लीकेशन रिकमेंड करूंगा वो है Policybazaar. फ्रेंड, मैं कोई भी स्पॉन्सर नहीं कर रहा हूँ Policybazaar का, मैं पर्सनली इस वेबसाइट को यूज़ करता हूँ, यहाँ से ही मेरी कार या बाइक की Policy परचेस करता हूँ, इसलिए मैं आपको रिव्यू इसका दे पा रहा हूँ। तो यहाँ जो प्रोसेस है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा Policy को आप यहाँ से कंपेयर कर सकते हो। तो आप प्रोसेस बता दो किस तरह से आपको Policy परचेस करना है, क्या क्या ऑप्शन आपको फिल करना है और क्या इसका प्रोसेस होता है। तो अभी मैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको लेके चलता हूँ और सारा प्रोसेस बताता हूँ।
तो फ्रेंड, सबसे पहले आपको Policybazaar की वेबसाइट पर आ जाना है, जिसकी लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, या डायरेक्टली भी आ, आ सकते हो। जैसे आप वेबसाइट पर आएंगे तो यहाँ पे आपको साइन इन या साइन अप करना है, मीन्स एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। मेरा अकाउंट जो है वो ऑलरेडी क्रिएट है, इसलिए डायरेक्टली यहाँ ऑप्शन आ रहा है। आपको अगर अकाउंट नहीं है तो एक अकाउंट क्रिएट कर लेना है। नॉर्मली आपका नंबर वंबर डाल के ये बन जाता है। तो यहाँ जैसे ऑप्शन आपको दिख रहा है car insurance और टू व्हीलर इंश्योरेंस। तो यहाँ मैं कार का आपको केस में बता रहा हूँ, तो यहाँ पे कार पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद नेक्स्ट जो प्रोसेस है वो है आपके व्हीकल का जो नंबर है वो यहाँ पे आपको इंटर करना है। तो यहाँ मैं एक व्हीकल का नंबर इंटर कर लेता हूँ। आपकी जो भी व्हीकल है उसका नंबर आपको इंटर करना है और ये ध्यान रखना है फ्रेंड, कार के केस में आप बाइक का नंबर ना इंटर कर दे। तो यहाँ आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन फिल करना है इसके बाद, जैसे कि आपका नाम और यहाँ व्हीकल का आपका डिटेल आ गई है, कौन सी व्हीकल है। तो यहाँ नाम मैं अपने चैनल का ही डाल देता हूँ। तो यहाँ हमारे चैनल का नाम मैं डाल देता हूँ Mechanical Amaan official. लेकिन आपको आरसी लेके अपने साथ बैठना है, मीन्स जो भी नाम आरसी के ऊपर मेंशन है वो नेम आपको यहाँ पे फिल करना है। मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ इसलिए मैं ये फिल ऐसा कर रहा हूँ। इसके बाद ईमेल एड्रेस और आपका मोबाइल नंबर डालना है और व्यू प्राइजेस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको सबसे पहले ये पूछेगा कि आपकी जो प्रीवियस Policy है वो कब एक्सपायर हुई है। अगर आपको पता है तो डायरेक्टली आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, नहीं पता है तो नीचे में आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पूछा जा रहा है कि आपकी Policy अभी एक्सपायर होने वाली है या फिर सिक्सटी डेज़ हो चुके हैं या फिर साठ से नब्बे दिन हो चुके हैं या नब्बे दिन से ज़्यादा हो चुके हैं। अगर सिक्सटी डेज़ तक हुआ है तो आपको एन सी बी मिलेंगी, मीन्स नो क्लेम बोनस मिलेगा। अदरवाइज़ ज़्यादा डेज़ हो गया है तो वो चीज़ आपको नहीं मिलेगी। तो नाइन्टी डेज़ मैंने यहाँ पे फॉर एग्जांपल क्लिक कर लिया हूँ और यहाँ जो Policy दिखा रही है वो थर्ड पार्टी डायरेक्टली यहाँ मुझे दिखा रही है। लेकिन अगर आप चाहे फर्स्ट पार्टी इंश्योरेंस परचेस करने का, मीन्स जिसे कॉम्प्रहेंसिव कहा जाता है, तो नीचे में यहाँ प्लान टाइप यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे मैं फर्स्ट पार्टी यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ कॉम्प्रहेंसिव, तो यहाँ फर्स्ट पार्टी आपको Policy जो है वो शो करेगा। यहाँ पे आईडीवी वैल्यू भी शो कर रही है, जो कि आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो कितनी आईडीवी वैल्यू आपकी व्हीकल की आपको चाहिए। अगर आपकी व्हीकल का टोटल लॉस होता है या फिर टोटल डैमेज में अगर जाती है, चोरी वोरी हो जाती है, तो इतना पैसा आपको इंश्योरेंस कंपनी पे करती है। यहाँ लेकिन मैं थर्ड पार्टी का आपको बता रहा हूँ क्योंकि मैक्सिमम लोग जो है वो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस परचेज करते हैं। थर्ड पार्टी पे जैसे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आईडी वैल्यू बिल्कुल ज़ीरो हो गई है, मीन्स इसका कोई थर्ड पार्टी से लेना देना नहीं होता है। इसके बाद Policy जो है वो बहुत सी यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ आप एडॉन्स भी देख सकते हो, आपके हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। बहुत सी चीज़ें आपको और एडॉन्स देखने को मिलते हैं। इसके बाद आपके जो एक्सीडेंटल कवर है वो भी यहाँ दिख जाता है, कस्टमाइज़ आप कर सकते हो, क्लिक कर सकते हो। इसके बाद जो एसेसरी कवर है वो भी आपको यहाँ मिल जाता है। तो जो भी आपको एड ऑन लेना है, जो भी कवर लेना है वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो, उस हिसाब से Policy आपको दिखाई जाएंगी। अब Policy बहुत सी है, दस पंद्रह के आसपास यहाँ पे Policy है, तो आप यहाँ देख सकते हो किस कंपनी की आपको Policy परचेस करना है। जैसे कि मैं बजाज आलियांस पे क्लिक कर लेता हूँ, सब इंश्योरेंस Policy सेम ही प्राइसेस में दिख रही है। तो यहाँ जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ आप प्लान का समरी आ गया है। यहाँ लिखा है Bajaj Allianz third party insurance, price देख सकते हो थ्री फोर वन फाइव है और यहाँ पे अठारह परसेंट जो है वो जीएसटी लगी है। आप कोई भी इंश्योरेंस Policy परचेस करो अठारह परसेंट जी एस टी लगती है और चार हज़ार तीस रुपये यहाँ पे टोटल प्राइस दिखाई है। ये वेरी कर सकता है आपकी व्हीकल कौन सी है, कितने सीसी की है और क्या एडॉन्स आपने परचेस किए हो। तो ये चीज़ जो है वो एडिशनल है, आप चाहे तो ले भी सकते हो, अदरवाइज़ नहीं भी। तो यहाँ आपको कंफर्म करने से पहले यहाँ पे पूछा गया है कि आप कोई कंपनी के लिए मतलब इंश्योरेंस Policy परचेस कर रहे हो या फिर आप इंडिविजुअल हो। अगर कंपनी की व्हीकल है तो आपको कंपनी पर क्लिक करना है। नीचे में कार की डिटेल आपको यहाँ पे मेंशन की गई है, कितने सीसी की है, कौन सी है, डीजल है, पेट्रोल है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। तो ये सारी चीज़ें देखने के बाद, कंफर्म करने के बाद पे सिक्योरली पे आपको क्लिक करना है। ये सारा प्रोसेस करने के लिए आपको आपके पास आरसी होना चाहिए ताकि आप एक एक चीज़ें अच्छे से देख सकें। तो यहाँ आप सीधा सीधा पेमेंट पेज पर आ गए हो, सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है। और जो अमाउंट है चार हज़ार तीस रुपये ये भी बताया गया है, ऑर्डर आईडी बताई गई है और यहाँ चार हज़ार तीस पेमेंट करने का ऑप्शन भी आ गया है। साथ साथ आपको ईएमआई की फैसिलिटी भी मिल जाती है यहाँ पे, debit card EMI, cardless EMI और साथ क्रेडिट कार्ड पे भी आपको ईएमआई का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर हायर Policy है, मीन्स अगर प्राइस ज़्यादा है तो वो भी आप ईएमआई पे कन्वर्ट कर सकते हो। इसके बाद वॉलेट का ऑप्शन आ जाता है, यूपीआई का ऑप्शन आ जाता है, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, नेट बैंकिंग का ऑप्शन आ जाता है, क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन आ जाता है और साथ साथ हमारा जो डेबिट कार्ड है उसका भी ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है। तो सिर्फ और सिर्फ आपको पेमेंट करना है और जैसे ही आपकी पेमेंट कंफर्म हो जाती है तो आपको वो सारा जो रिसीप्ट विसीप्ट है वो सारी चीज़ें मिल जाती है। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट जो एक प्रोसेस होता है वो मैं आपका अब आगे में डिस्कस करता हूँ, जिसको आपको जानना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
तो फ्रेंड जैसा कि आपने देखा, यही कुछ प्रोसेस होता है इंश्योरेंस Policy घर बैठे परचेस करने का। तो आप अपनी चॉइस के हिसाब से कोई भी Policy परचेस कर सकते हो, चाहे वो फर्स्ट पार्टी Policy हो या फिर थर्ड पार्टी। इसके अलावा फ्रेंड जब आप पेमेंट कर देते हो Policy की, इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है जो कि आपको करना ज़रूरी है, जिसे केवाईसी भी कहा जाता है। फ्रेंड पहले ये चीज़ नहीं होती थी, डायरेक्ट Policy परचेस हो जाती थी पेमेंट के बाद, लेकिन अब केवाईसी भी होती है। अब केवाईसी का मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ इसे किस तरह से कंप्लीट करना है। फ्रेंड जैसे ही आप पेमेंट कर देते हो उसके बाद आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन मांगी जाती है, मीन्स इंश्योरेंस Policy आपको कौन सा नाम, नंबर, ईमेल एड्रेस चाहिए। इसके बाद केवाईसी में आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड मांगा जाता है, जो कि आपको अपलोड करना पड़ता है। कहीं भी फिजिकल जाने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ अपलोड करना पड़ता है। इसके अलावा आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है, जो भी आपका ड्राइविंग लाइसेंस है उसे भी आपको अपलोड करना पड़ता है। और साथ साथ आपके व्हीकल की जो आरसी है, मीन्स रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जो है, वो कार्ड भी हो सकता है या फिर कोई अदर फॉर्म में भी हो सकता है, उसकी भी आपको स्कैन करके या फिर फोटो खींच के अपलोड करना पड़ता है। जैसे ही आप अपलोड कर देते हो तो सारा वेरिफिकेशन प्रोसेस होता है और मोस्टली आपको 10 से 15 मिनट या फिर आधे घंटे के अंदर अंदर Policy मिल जाती है। अगर डिले होता है, इन केस बहुत से टाइम डिले भी हो जाता है, तो आपको 24 घंटे तक वेट करना है। 24 घंटे के अंदर अंदर आपको आपकी Policy ईमेल पे या फिर आपके एसएमएस पे और Policybazaar के एप्लीकेशन पे भी मिल जाएंगी। तो टेंशन लेने की बात नहीं है, कई बार 24 घंटा भी लग जाता है, तो आपको 24 आवर्स तक वेट करना है। अदरवाइज 5-10 मिनट में ही आपको Policy मिल जाती है। तो ये प्रोसेस होता है। केवाईसी आप जैसे ही कंप्लीट कर लेते हो तो आपकी Policy जनरेट हो जाएंगी। अगर आपको कोई भी इंश्योरेंस Policy परचेस करने में डिफिकल्टी आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, मैं आपकी हेल्प करूंगा इंश्योरेंस Policy परचेस करने में। अगर आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।